हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे अरबी के पत्तों के चटपटे पकोड़े। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाते हैं और खाने में ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे हम फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। अरबी के पत्तों के पकोड़े बनाने के लिए मैंने अरबी के पत्ते लिए हैं। इन पत्तों को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। पत्ते मैंने चार से पाँच लिए हैं। तो चलिए इसे हम काट लेते हैं। अरबी के पत्तों को इस तरह से फोल्ड करके एक साथ में सभी पत्तों को जमा कर लेंगे और इसके ऊपर का जो डंठल है, हेड है ना, इसे हम काट के अलग कर देंगे। और ये देखिए, मैंने इसका डंठल जो ऊपर का है ना, इसे मैंने काट के अलग कर दिया है। इसे हमें पकौड़ों में यूज नहीं करना है। और ये देखिए, बस इस तरह से हमें बारीक बारीक काट लेना है। अरबी के पत्तों के पकोड़े ना बहुत ही ज़्यादा चटपटे बनते हैं। और ये देखिए, मैंने सभी पत्तों को अच्छी तरह से काट लिया है और इसे मैं एक प्लेट में अलग निकाल के रख दूंगी। इन पत्तों का यूज़ हमें बाद में करना है। तो चलिए इसे हम रख देते हैं एक तरफ। मैंने एक कप चने की दाल ली है और इसे मैंने अच्छी तरह से धो के पानी में भिगो के रख दिया था। आप चाहे तो दाल को पूरी रात भी भिगो के रख सकते हैं या तो फिर गर्म पानी में चार से पाँच घंटे भी रख सकते हैं। और हमें करना क्या है, दाल को हम डाल देंगे मिक्सर जार के अंदर और इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। आप अगर तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्च ज़्यादा डाल सकते हैं। एक चम्मच डाल देंगे जीरा और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए इसे हम पीस लेते हैं। एक बात याद रखें, दाल पीसते टाइम पानी हमें थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। आप अगर लहसुन खाते हैं तो लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं। दाल को मैंने बाउल के अंदर निकाल लिया है। उड़द की दाल ली है मैंने आधा कप। दाल को भी मैंने अच्छी तरह से धो लिया था और इसे पानी में भिगो के मैंने रख दिया था। और इसी जार के अंदर डाल देंगे उड़द की दाल और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेना है। पानी मैंने वन फोर्थ कप के करीब डाला है और चलिए इसे हम मिक्सर में पीस लेते हैं। और ये देखिए, उड़द की दाल का पेस्ट बनके तैयार हो गया है। उड़द की दाल को भी चने की दाल के साथ में हम मिला देंगे। अब हमें करना क्या है, दाल को हमें अच्छी तरह से फेंटना है। लगभग पाँच से सात मिनट तक दोनों दालों को आपस में अच्छी तरह से हमें फेंट लेना है। जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है ना, तब तक हमें इसे फेंटना है। और आप देख सकते हैं, ये देखिए दाल हमारी अच्छी तरह से फूल गई है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। दाल में डाल देंगे हल्दी पाउडर वन फोर्थ चम्मच और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग। चटपटा बनाने के लिए इसमें हम डाल देंगे अमचूर पाउडर एक चम्मच। चाहे तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और डाल देंगे थोड़ा सा नमक। साथ में इसमें हम डालेंगे अचार का मसाला एक चम्मच। अचार का मसाला आप कोई भी ले सकते हैं, चाहे तो आम का ले लें या तो फिर हरी मिर्च वगैरह का। आपके घर में जो भी अचार हो उसका मसाला आप डाल दें। इसके बाद हम डाल देंगे हरा धनिया और हरा धनिया डाल के इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे।
आप चाहे तो दाल की जगह बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दाल के पकोड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसमें हम डाल देंगे अरबी के पत्ते जो हमने काट के रखे थे ना, इसे हम डाल देंगे। और पत्तों को हमें दाल के साथ में अच्छी तरह से मिला लेना है। एक बार इस तरीके से आप ज़रूर पकोड़े बना के देखें। यकीन मानिए दाल के पकोड़े ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और बस इस तरह से हमें सभी को अच्छी तरह से मिला लेना है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं कुछ और मसाले। इसमें हम डालेंगे गरम मसाला वन फोर्थ चम्मच और इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच और इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर वन फोर्थ चम्मच। साथ में इसमें हम डालेंगे नींबू का रस एक बड़ा चम्मच। कई लोगों को अरबी के पत्ते खाने से गले में खराश या चुभन होती है तो नींबू का रस डालने से क्या होता है ना, गले में खराश नहीं होगी। और बस सभी को अच्छी तरह से मिला लेना है। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने पहले से रख दिया था और अब हम क्या करेंगे छोटे छोटे हम पकोड़े बना लेंगे और तेल में डालते जाएँगे। इन पकौड़ों को लो मीडियम फ्लेम पर हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है और बस इस तरह से पलटते हुए अंदर बाहर दोनों तरफ़ से क्रिस्पी होने तक तल लेना है तेल में। पकोड़े का कलर चेंज हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। एक एक करके पकोड़े तेल में से निकाल लेंगे। गर्मा गर्म अरबी के पकोड़े बनके तैयार हो गए हैं। तो चलिए इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इन पकौड़ों को चटनी के साथ में, सॉस के साथ में इंजॉय करें। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और कमेंट करके बताएँ कैसे बनी है। साथ ही नए हैं आप मेरे चैनल पे तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ में।